क्या आप लोगों को पता है कि वो कौन सी कानून की धारा है, वो कौन सा एक्ट है जो आड़े आ रहा है इस gyanvapi masjid वाले मामले में, ताजमहल वाले मामले में, qutub minar वाले मामले में? लेकिन क्या वो धारा राम जन्मभूमि वाले मामले में आड़े आई थी? अगर आई थी तो कैसे उससे निपटा गया था, और अगर नहीं आई थी तो क्यों उस पर नहीं आई थी? इसी वीडियो में पूरा बात करेंगे और इसके लिए, इसका समाधान ढूंढने के लिए क्या किया जा रहा है, कौन-कौन लोग लगे हुए हैं, किस तरीके से हम प्रोसीड करेंगे, और अगर ये अड़चन हट जाएगी तो हमारे पास हमारे मंदिरों को लेने के लिए, वापस लेने के लिए, जिनकी दीवारें तो हैं मंदिरों की पर उसके ऊपर गुंबद डाल दिया गया, टोपी पहना दी गई है और वो आज की डेट में मस्जिद बन गई है, तो उनको लेने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इसको शेयर करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है और ये क्यों हट जाना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
तो पहले तो लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। gyanvapi masjid कोर्ट से ऑर्डर ले लिया गया था कि सर्वे हो जाए और पता चल जाए कि इस तरफ और उस तरफ मिला के मंदिर है या मस्जिद है, पहले क्या था, आज की डेट में क्या है, हिस्टोरिकल एविडेंसेस निकाल लिए जाएं। कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया, क्राउड गया सर्च करने, लॉयर्स गए सर्च करने, पुलिस गई, टीम गई, अथॉरिटी गई। इधर का चेक कर लिया गया, जब मस्जिद वाला हिस्सा चेक करना था तो वहाँ पे मुसलमानों ने रोक दिया। क्यों रोक दिया? कोई कारण नहीं। और अब बैठ के उनके क्लरिक्स टीवी पे ये हवाला देते हैं कि वो रोकना नहीं चाहिए था, गलत है, ये है वो। अब क्या फ़ायदा? कोर्ट से specific order, specific restrictions, police force सब तमाम लगाना पड़ेगा। तब मतलब प्यार से काम नहीं बन रहा तो हथियार से काम लेना पड़ेगा, मतलब स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा। ताजमहल से रिलेटेड कई बार पहले भी बात छिड़ी है, फिर से बात छिड़ी है कि उस ताजमहल में बीस ऐसे कमरे हैं जिनके दरवाजे बंद हैं, उनको खोला जाए, ऐसा कोर्ट में अपील की गई है और देखा जाए कि क्या है। अपील करने वालों का कहना है कि उसमें हिंदुओं के देवी देवताओं की मूर्तियां हैं और हिंदू सभ्यता से रिलेटेड चीज़ें हैं। पहले भी कई वीडियोस, रिसर्च और तमाम चीज़ें ऐसी आई हैं सामने जिससे ये साबित हुआ है कि ताजमहल का वो पत्थर जिस पे अरबी टेक्स्ट छपा हुआ है, वो पत्थर और रेस्ट ऑफ द स्ट्रक्चर का पत्थर, दोनों में कार्बन रेटिंग का फ़र्क है, दोनों के ईयर का फ़र्क है। मतलब पूरा स्ट्रक्चर पहले का था और वो हिस्सा संस्कृत वाले टेक्स्ट को हटा के अरबी वाला टेक्स्ट डाला गया, ऐसा कहा जाता है। कितना सच है, रिसर्च होगी, टीम जाएगी, एसआई जाएगी, सब जाएगा तो पता चलेगा, लेकिन जाने तो दो, कॉन्स्टिट्यूशनल वे से करने तो दो, लेकिन प्रॉब्लम है। qutub minar वाले हिस्से में भी कहा जा रहा है कि कई कई जगह पे आप खुद भी जाके देख चुके होंगे कि छोटी छोटी मूर्तियां हैं गणेश जी की और तमाम भगवानों की मूर्तियां हैं, कलश है, लोटस है, सब कुछ है। तो और उन सबको लॉक करके रखा गया ताकि डिस्ट्रॉय ना हो। ऑलरेडी सब डिफेस्ड और डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, जैसा इस्लामिक आक्रांताओं ने हर बार किया है कि जहाँ जहाँ मूर्ति देखी उसका चेहरा खराब कर दिया हुआ, सर काट दिया है, मंदिर तोड़ दिया। ये सब सबूत है कि ये किया जा रहा है इस्लामिक इन्वेडर्स द्वारा। अब इन सब चीज़ों को कहा जा रहा है कि सिर्फ कोर्ट इतना ही परमिशन दे कि हम पहले सर्वे करें, फिर पता करें कि क्या बात है, वो प्लेस क्या था, उसको क्या बना दिया गया, उसकी क्या हिस्ट्री है, क्या डाटा निकल रहा है और वो किसका है। ठीक, क्लेम करने से कुछ नहीं होगा, पहले सर्वे हो। ये मांग है, ये मांग बहुत जायज़ है, इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। लेकिन सिर्फ सर्वे से ही डर गए हैं मुसलमान। उनको लग रहा है कि हमारा कॉन्फिडेंस एक तरफ है, अगर सर्वे होकर सच्चाई सामने आ गई तो एक एक करके हम एकदम इफेक्टिव जो भी ऐसा ना कि कहा जाता है कि इस्लामिक आर्किटेक्चर है, इसको हम लूज़ कर देंगे, दुनिया भर में बेइज्जती हो जाएगी, अरे हमारा तो कुछ नहीं रहा। मतलब GYANVAPI को ही देख लीजिए, अगर कहते हैं कि वो उनका है और जिसके पीछे पूरा मंदिर का स्ट्रक्चर है, पूरी दीवार मंदिर की है, मतलब जिन लोगों ने तोड़ने के बाद भी एक ढंग का स्ट्रक्चर, ढंग का मॉस्क नहीं खड़ा कर पाए बिना किसी कारीगरी के, और दीवार पीछे रही गई, इतनी जल्दीबाजी थी। तो मैं वही सोच रहा हूँ, ऐसे लोग, ऐसी सभ्यता जो अरब से उठ के आई थी, जिसने अरब में आज तक कुछ नहीं बनाया, उन लोगों ने ताजमहल बनाया होगा और qutub minar बनाया होगा। कोई सेंस है इस बात का? इन लोगों को बहुत लग रहा है अभी, और कोर्ट को भी काम नहीं करने दे रहे। और यही वो लोग हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन का ढिंढोरा पीटते हैं, छाती पीटते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन से चलेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन की चलनी चाहिए, कानून की चलनी चाहिए, लेकिन ये लोग चलने भी नहीं देते। अब बात करते हैं वो कौन सा ऐसा एक्ट है जो पीछे पड़ा हुआ है और जिसकी वजह से अड़चने आ रही हैं और उसको हटाने के लिए क्या किया जा रहा है। अगर आप अभी तक रुके हैं तो बहुत अच्छी बात है, इंपॉर्टेंट हिस्सा है। इस एक्ट का नाम है the places of worship act 1991 और ये बना था 18 सितंबर 1991 को और लागू हुआ था रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से, मतलब कि समय से पहले जब आ, उन्होंने एक डेट बता दी कि 15 अगस्त 1947 उस वक्त से लागू होगा। बना अब है 91 में और लागू तब होगा। ऐसा होता है, कई कानूनों के साथ हुआ है। उसमें ये कहा गया है कि 15 अगस्त 1947 को जो रिलीजियस प्लेसेस जैसे हैं और जिसके हैं वो वैसे ही रहेंगे भविष्य में, उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। लेकिन राम जन्मभूमि वाला मुद्दा कैसे बच गया? उस एक्ट में नीचे ये भी लिखा है कि राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद को छोड़ के ये सब पे लागू होता है और जम्मू एंड कश्मीर पे भी लागू नहीं होता है। तो मतलब आप देख सकते हैं कि एक्सेप्शंस बनाई जा सकती थी लेकिन नहीं बनाई गई। उस वक्त के लॉ मेकर्स ने इस बात को ध्यान नहीं दिया। अब subramanian swamy साहब और बाकी वकीलों का ये कहना है कि अगर ये एक्ट हट गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया गया कोर्ट के द्वारा, तो हमारे पास वो सारे रास्ते खुल जाएंगे कि हमें सिर्फ सर्वे कराना है कॉन्स्टिट्यूशनली, लीगली, कोर्ट से इजाज़त लेके, और उसके बाद जो निकल के आते हैं सबूत उसके ऊपर फैसला लेना है और उसके हिसाब से स्ट्रक्चर्स को खड़ा करना है, बर्बाद करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या घोषित करना है, वो बात के बाद के फैसले हैं। और यही वो धारा है जिसको लेके मुसलमान GYANVAPI, qutub minar, ताजमहल और राम जन्मभूमि में भी मुद्दा चढ़ा था, लेकिन वहाँ पे खैर एक्सेप्शन है तो वहाँ नहीं चला। और इसी को लेके बार बार ये कहा जाता है कि नहीं, आप नहीं बदल सकते, पर हम कह रहे हैं कि सर्वे करा लो। अब ये कोर्ट के ऊपर है, कोर्ट के जजमेंट के ऊपर है, मैं इस पर कमेंट नहीं करना चाहूँगा। मैं चाहता हूँ इस वीडियो को आप शेयर करिए, आपका क्या पक्ष है, आपको क्या लगता है इन सब मामलों में क्या होना चाहिए, कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत जाइएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।